हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल अमिर खान की लाडली एरा खान जल्द ही निर्दर्शन की दुनिया में कदम रखने जा रही है एरा खान ठेटर प्ले का निर्दर्शन कर रही है हाला ही में यूरिप आइडियस मीडिया के साथ अपने नाटकी ये डेबू की घोशना करते हुए उन्होंने बताया कि ये प्ले उनके लिए क्यों इतना खास है एरा खान इन दिनों अपने प्ले की तयारी में वेस्त है जिसे वह जल्दी मंच पर पेश करने के लिए तयार है इरा खान ने जब से खेटर प्ले यूरिप आइडियास मीडिया के साथ निजर्शन में अपना डेबू की घोशना की है वह हर किसी का ध्यान आकशित कर रही है लेकिन उनके सपर के बारे में बात करें तो अभी बहुत कुछ जानना बागी है इस बारे में बात करते हुए कि उन्होंने मीडिया के साथ अपनी शुरुआ को क्यों चुना है एरा कहती है मैं एक ऐसी काहानी निर्देशित करना चाहती थी कि जहां मुझे लगता है कि मैं कुछ खास बता पाऊंगी मुझे यह नाटक पसंद है क्योंकि मैं कहानी को अपने तरीके से बताना चाहती थी मीडिया ग्लासिक कहानी की तरफ क्या लुबाता है इस पर विस्तार से बताते हुए हीरा साजा करती है कि मुझे ग्रीक पूराने, कताई, दिलजस और नाट किया लगती है ये मितेक बेतु के है मुझे हमेशा से पताता कि अगर मैं नाटक करूंगी तो मैं एक लासिकल कहानी करना चाहूंगी और जब मैंने प्रक्रिया शुरू की तो मुझे वास्तों में मीडिया पसंद आया क्योंकि यह अभी प्रासंगिक है हम आज भी ऐसे मामलो को देखते हैं जो कि ग्रीक तासिय और जर्मन साहित्य की शास्त्रा रही है और शास्त्रिय साहित्य में उनकी विशेश रूची है यूरी पैडर्स मीडिया का निर्जर्शन इरा खान द्वारा किया जा रहा है जो कि एंट्रोड वपी द्वारा प्रस्तूत और सारीका के प्रोडक्शन हाउस नौटंग की साफ प्रोडक्शन द्वारा निर्मित है इसमें हेजल, कीज भी अहम रोल में नजर आएंगी फ्रेंड अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगाऊंगा तो मेरे वीडियो को लाइक और शेर करना मत भूलिए ऐसे न्यू अपडेट के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिए